दो ऐसी archaeological discovery जिसके मिलने के बाद वैज्यानिक भी काफी हैरान थे नमो वन, skull helmet Archaeologist को South America में कुछ ऐसे बच्चों का सौँ मिला जो की जमीन में दफन थे और उन्होंने अपने से बड़े बच्चों की खोपड़ी से बना helmet पहना हुआ था study में ये पाया गया कि जब उनके सर पर skull का helmet लगाया गया तो उसमें मास लगा हुआ था वैज्यानिकों के पास इसका कोई जवाब नहीं है कि आखिर इन बच्चों की सिर को ढखने के लिए skull से बने helmet का इस्तिमाल क्यों किया गया पर सच में ये discovery काफी ज़्यादा डराऊना और काफी ज़्यादा हैरान करने वाला है 2020 में इरान के कुर्दिस्तान प्रांत में खुदाई के काम के दोरान एक बेहदी पुरानी कबर मिली जिसमें इनसान का कंकाल था एक हज़ार साल पुरानी इस कबर में इनसान के कंकाल का होना कोई नई बात नहीं थी लेकिन इसमें जो नई बात थी वो ये थी कि कंकाल एक मिट्टी के बने विसाल जार में था ऐसा पहली बार देखने को मिला था जब किसी को मिट्टी के बने जार में दफनाय गया था उस जार में कंकाल के साथ तलवार छूरी समेत कुछ ऐसी चीजे भी थे जिससे ये पता चला कि संभौता ये जिसका कंकाल है वो अपने समय में सैनिक था जिसकी मृत्ति युद्ध के दोरान हो गई होगी और उसे समान से अंतिम विदाई देने के लिए ही इस मिट्टी के जारका उप्यो किया गया कि अग चला कि दोगा जारका के लिए प्रेजा खिताओ